6th class, आज हम नया चप्टर शुरू कर रहे हैं 3.3, इसमें करना निम संख्याओं के गुननख्ण बताओ, पहला है 24, 24 के गुननख्ण निकालने हैं, तो इसका मतलब, गुननख्ण का मतलब है कि हमने वो संख्याई लिखनी है, जिस टेबल में 24 आता है, ठीक है बटा, तो 1 जो यहां तक कर लिए ना, इसके बाद करने के बाद हम यहां पर दिखेंगे 2, 2 को किस से मल्टिप्लाई करें, कि 24 आएगा, तो 12 आ जाएगा, तो 12 कितने होते हैं, 24, फिर उसके बाद में लिखते हैं, 3, 3, 8, 24, 4, 6, 24, ठीक है, चार के बाद अगर हम 5 लें, तो 5 के टेबल में नहीं आता ना, 5 के पाड़े में नहीं आता, 24, 6 के पाड़े में आता, लेकिन 6 वाला हमने लिख दिया, 6 को को 24 होगा, तो 4 गुना 6 लिखें, या 6 गुना 4 लिखें, एक ही बात होती है, 7 के टेबल में नहीं आएगा, 24, 8 के टेबल में आएगा, वो हमने पहले लिख दिया ह स्तारा ठारा उन्नी वी इकी बाई तेई चोवी लास्ट चोवी होगा जो संक्या वो लास्ट होगी तो चोवी वाला भी पहले लिख दिया चोवी एकम चोवी तो अब गुननकंड कौन से होंगे इसके यहां से शुरू करेंगे वन तू थ्री फोर यहां तक लिखने के बाद यहां पर आ जाएंगे 6, 8, 12 और 14 ठीक है बटा इसी तरह से हम next करते हैं यह पहला था इसमें अब यह A था इसमें अब हम लिखते हैं B B क्या है इसमें यह देखिए B दियावा इसमें 15 15 कि अगर हमने गुननखन करेंगे तो वैसे ही होगा 1, गुना, 15 पराबर 15, 15 एकम 15 हो गया ठीक है next अगर हम 2 से करें इसके बाद में 2 लिखना होता है तो 2 के पाड़े में तो आएगा नहीं तो यह आएगा 3 पे, 3, 5 कितना आता है 3, 5, 15 अब 4 के पाड़े में 15 नहीं आता 5 के पाड़े में आएगा तो 5 तीए 15 वो तो इसमें आ गया पहले 6 के पाड़े में नहीं आना 7 में नहीं आना 8 में नहीं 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 दस के पाड़े में नहीं आना 11, 12, 13, 14, 15 तो उसके बाद में अब कौन सा रहा गया तीन गुना पांच या पांच गुना तीन लिख दिये कलता एक को यह गी है ते अब इसके बाद में 11, 12, 13, 14, 15 तक कोई भी भी नहीं आना तो इसमें सिर्फ यह आना तो 15 के गुनन खंड कौन से हो गए के गुनन खंड बराबर वन ये वन फिर त्री फिर फाइब और फंदरा वन फ्री फाइब और फंदरा यह है इनका आंसर इसी तरह से आपने बाकी के कोश्चन्स भी करने हैं ठीक है बटा